Audio Jungle.
Hello, मेरा नाम Dr. Deepak Kelkar है। मैं मनोविकार, सेक्स रोग, सम्मोहन तथा व्यसन मुक्ति तज्ञ हूँ। Maharashtra में Akola में प्रैक्टिस करता हूँ। हमारे यहाँ दो हॉस्पिटल है। एक हॉस्पिटल में हम मनोरुग्ण तथा व्यसनी लोगों को रिश्तेदारों के साथ में भर्ती करते हैं और दूसरा जो हॉस्पिटल है वहाँ मनोरुग्ण तथा व्यसनी लोगों को बिना रिश्तेदार भर्ती करते हैं। हमारा मिशन है कि सबके लिए मानसिक स्वास्थ्य और व्यसन मुक्त भारत। आज मैं आपको बताने वाला हूं कि vitamin डेफिशिएंसी जो है, स्पेशली b1 की, b1 vitamin जो है उसकी डेफिशिएंसी, डेफिशिएंसी से मानसिक बीमारी कैसी होती है, मानसिक लक्षण कैसे दिखाई देते हैं उसके बारे में। क्या होता है कि हमारे शरीर को हर तरह के vitamins की जरूरत होती है और उसमें मेनली जो है वो vitamin A, B, C, D, E और के, ये मेन vitamin है। ये जो बी है ये b complex है, मतलब उसमें काफ़ी सारे vitamin है, b1 से लेके बी ट्वेल्व तक, और उसमें b1 जो है vitamin b1 वो बहुत महत्व का है। क्या होता है कि vitamin b1 हमारे शरीर की पूरी संस्था जो है ये चलाने के लिए b1 का बहुत रोल है, बहुत बड़ा हाथ है। होता क्या है कि हमारे शरीर में b1 का जो, आ, मतलब उसकी जो मात्रा है वो है 2.5 टू 7.5 माइक्रोग्राम पर डीएल पर डेसीलीटर, इतनी होना चाहिए। मगर होता क्या है कि वो कम होने से काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स हमारे शरीर में आती रहती है। क्या होता है कि b1 जो है, vitamin b1, वो ब्रेन में एसिटिल कोलिन तैयार करने के लिए काम में आता है। तो यदि b1 नहीं है तो ब्रेन में एसिटिल कोलिन का, कोलिन की मात्रा कम हो जाती है और उससे मेमोरी लॉस होता है, याददाश्त कम हो जाती है। और फिर लोग बोलते हैं हमारी याददाश्त कम हो गई, याददाश्त कम हो गई। स्पेशली जो शराब पीते हैं उनमें तो ये बहुत ज़्यादा दिखा जाता है, क्योंकि शराबी लोगों में जो b complex है उसकी कमियां हो जाती है, उसमें b1, B six, B twelve ये तीनों भी डेफिशिएंसी होती है, उसमें b1 ज़्यादा होता है डेफिशिएंट, और उसमें मात्रा उनकी कम होने से उनको याददाश्त निकल जाती है, याददाश्त नहीं रहती, भूल जाते हैं। वैसे ही जो b1 जो है वो b1 कम होने से सीजर्स मतलब झटके आ सकते हैं। अब झटके यदि आ गए तो झटके के लिए मतलब एपिलेप्टिक फिट यदि आती है उसके लिए हम दवाई देते हैं फिट कम करने के लिए। जो दवाई फिट कम करने के लिए उससे b1 की मात्रा कम हो जाती है b1 की, और उससे और प्रॉब्लम आ जाती है। b1 कम होने से ब्लड प्रेशर ज़्यादा होता, कंजेस्टिव हार्ट फेलियर होता, उसके लिए हम दवाई देते हैं तो वो दवाई से फिर से b1 कम हो जाता है।
b1 जो vitamin है वो डिफिशिएंट होने से मसल्स में fatigue, मतलब बहुत थकान, जो अपनी मसल्स जो है स्नायु, उसमें वो थकान आ जाती है, fatigue हो जाती है और हमको लगता है ये क्रॉनिक fatigue सिंड्रोम हुआ क्या। तो मसल में fatigue, थकान, बहुत थकान आना, जल्दी थक जाना और मसल में दर्द भी होते रहता है, पूरे बदन के ऊपर सूज आती है। सूज कम करने के लिए हम यदि डायरेटिक देते हैं तो वो दवाई से फिर और b1 की मात्रा कम हो जाती है। मतलब एक विशियस साइकिल तैयार हो जाता है कि जिसमें आप उसका इलाज करते जाओ और b1 की मात्रा कम करते जाओ। सबसे बेहतरीन इसका यह है कि b1 का अपने शरीर में ज़्यादा मात्रा में अंदर जाना जरूरी है। और वो कौन से कौन से फूड में है, कौन से कौन से अनाज में है। एक तो ग्रीन टी में b1 अच्छा है, फिर मशरूम्स है, फिर बीन्स है, लेंटिल्स उसमें है ज़्यादा, अनपॉलिश राइस में ज़्यादा है, सब तरह की हरी सब्जी जो है उसमें b1 ज़्यादा है। तो ऐसे काफ़ी सारे जो अपने फूड पार्टिकल, मतलब फूड जो है अपना अनाज जो है उसमें b1 रहता है, वो ज़्यादा मात्रा में खाना जरूरी है। और यदि हम उसका टेस्ट करते हैं और ब्लड में यदि कम पड़ा तो उसका बाहर से गोलियां लेना b1 की या b1 के इंजेक्शन लेना, मतलब b1 thiamine जो है वो thiamine deficiency सिंड्रोम ही हो जाता है, thiamine deficiency सिंड्रोम। और स्पेशली b1 के इंजेक्शन आते हैं और b1 के इंजेक्शन लेके वो उसकी मात्रा जो है शरीर में वो हम ठीक कर सकते हैं और जो मेमोरी लॉस हुआ है वो भी ठीक हो जाता है। काफ़ी बार ऐसा हो जाता है कि मेमोरी लॉस होने से उसको समझता नहीं कि अपन कहाँ हैं, भूल जाते हैं, ओरिएंटेशन नहीं रहता, उसको ऐसा कुछ तो भी दिखाई देता है सामने कि भाई कुछ तो भी सामने दिखाई दे रहा है, जब उसको हेलुसिनेशंस बोलते हैं या इल्यूजन्स हो जाते हैं और फिर काफ़ी सारी उसमें प्रॉब्लम आ जाती है। तो b1 का टेस्ट करना, और अल्कोहलिक में तो होता ही होता है, समझ के चलो ये b1 की मात्रा कम होना। और अल्कोहल में इसलिए हम तो रूटीनली अल्कोहलिक यदि पेशेंट आता है, शराबी पेशेंट आता है, तो उसको b1 के इंजेक्शन हम दे ही देते हैं। तो इस तरह का ये b1 है जिसका बहुत सारा क्लोज कनेक्शन दिमाग से है। इसलिए मैंने स्पेशली ये वीडियो तैयार किया लोगों के बोलने के ऊपर कि भाई b1 का रोल क्या है, और स्पेशली उसका रोल मेमोरी में है ज़्यादातर। वो जो b1 जो है वो क्या करता है कि न्यूरॉन्स के ऊपर जो शीथ है, कवर जो है, वो कवर तैयार करने के लिए न्यूरॉन्स के ऊपर का कवर शीथ, उसमें b1 का रोल है। अब b1 deficient रहा, b1 कम रहा thiamine, तो न्यूरॉन के ऊपर का जो शीथ है वो कम हो जाता, मतलब वो तैयार नहीं होता बराबर। तो इसका मतलब क्या हो गया कि जो न्यूरॉन है, ब्रेन्स के जो न्यूरॉन्स रहते हैं, वो जो अपने पूरे शरीर में भी है, वो खुले हो जाते हैं, नेकेड हो जाते, नग्न हो जाते, उनको कवर नहीं है, और उसमें फिर अंगार हो जाती है पूरे बदन में। तो पूरे बदन में अंगार होना, हाथ पैर में अंगार होना, वो भी शुरुआत उसके हो जाती है।
तो b1 ज़्यादा यदि दिया कुछ थोड़ा बहुत तो कुछ फ़र्क नहीं पड़ता, मगर ऐसी कुछ बीमारी है तो ज़रूर b1 लीजिएगा और b1 से अपना इलाज ठीक करवाएगा। तो ये ज़रूर वीडियो आपको अच्छा लगा तो ज़रूर सब्सक्राइब करो। उसके बाद में जो घंटी आती है ना, उसको आप उसके ऊपर हिट करो ताकि मेरे वीडियो आपको सबसे पहले आ जाएंगे। आपको अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक करो और आपके संपर्क में काफ़ी सारे लोग होंगे कि जिनको ऐसी प्रॉब्लम जो अभी मैंने बताई वो है, तो उनको वो शेयर करो ताकि उनको भी उसका फ़ायदा हो जाएगा। और हमारा जो मिशन है कि सबके लिए मानसिक स्वास्थ्य, व्यसन मुक्त भारत, उसमें आपका हाथ लग जाएगा। So thank you very much.